Hello friends, welcome to the next study point YouTube channel. आज आपको इस वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण व्यक्तियों के बारे में जानकारी मिलेगी कि उनका जन्म कहाँ हुआ है या उनके द्वारा कहे हुए वचन, कि ये वचन किसके द्वारा कहे गए हैं। सो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। चलो चलते हैं अपने क्वेश्चंस की ओर। किसने स्वयं को हिंदुस्तान का तोता कहा? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा friends option number C, Amir Khusro. Amir Khusro ने स्वयं को हिंदुस्तान का तोता कहा। ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। पैगंबर मोहम्मद का जन्म कब हुआ? तो हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स 570 ईस्वी। ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। पैगंबर मोहम्मद का जन्म 570 ईस्वी में हुआ। ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। गुरु नानक का शिष्य लहना आगे चलकर किस नाम से प्रसिद्ध हुआ? तो हमारा राइट आंसर रहेगा friends Angad. Option number B, Guru Nanak का शिष्य अंगद लहना नाम जिसका पहले था वह अंगद नाम से प्रसिद्ध हुआ। ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। संगीत संगीत की दुनिया में सितार के जादूगर नाम से किसे जाना जाता है? तो हमारा राइट आंसर रहेगा friends option number C, Rahim Sen. संगीत की दुनिया में सितार के नाम से रहीम सेन को जाना जाता है। ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तानसेन का मूल नाम, तो हमारा राइट आंसर रहेगा friends option number B Makarchand Pandey. Option number B Ramtanu Pandey, sorry option number B Ramtanu Pandey है। तानसेन का मूल नाम रामतनु पांडे है। ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। उर्दू के मशहूर शायर मिर्ज़ा गालिब का वास्तविक नाम क्या था? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा friends option number B Asadullah Khan. Urdu के मशहूर शायर गालिब मिर्ज़ा का वास्तविक नाम असदुल्ला खां था। ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, असदुल्ला खां। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। किसने कहा था दिल्ली अभी दूर है? तो राइट आंसर हो जाएगा friends option number B Nizamuddin Auliya. Nizamuddin Auliya ने कहा था दिल्ली अभी दूर है। ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सिखों के दसवें गुरु और अंतिम गुरु गोविंद सिंह की जन्मस्थली कहाँ है? तो राइट आंसर हो जाएगा friends Patna Sahib. Option number D हमारा राइट आंसर रहेगा, पटना साहिब। सिखों के दसवें गुरु और अंतिम गुरु गुरु गोविंद सिंह की जन्मस्थली पटना साहिब है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस्लाम धर्म के प्रवर्तक पैगंबर मोहम्मद का जन्म कहाँ हुआ था? तो हमारा राइट आंसर रहेगा friends option number B Mecca में।
इस्लाम धर्म के प्रवर्तक पैगंबर मोहम्मद का जन्म मक्का में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ईसा मसीह का जन्म कहाँ हुआ था? तो राइट आंसर रहेगा friends option number B Bethlehem. Bethlehem में ईसा मसीह का जन्म हुआ था। ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स, बेथलहम। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो हमारा राइट आंसर रहेगा friends option number C Bodh Gaya. Gautam Buddha को ज्ञान की प्राप्ति बोध गया में हुई थी। बोध गया हमारा राइट आंसर हो जाएगा friends, option number C is a correct answer. आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चैतन्य महाप्रभु का जन्म कहाँ हुआ था? तो राइट आंसर रहेगा friends option number D Nadia में। चैतन्य महाप्रभु का जन्म नाडिया में हुआ था। ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। महावीर जैन की मृत्यु किस नगर में हुई थी? तो हमारा राइट आंसर रहेगा friends option number C Pawapuri. Mahavir Jain की मृत्यु पावापुरी नगर में हुई थी। ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। मल्लराज शक्तिपाल के महल में किसकी मृत्यु हुई थी? तो हमारा राइट आंसर रहेगा friends option number B Mahavir Swami की। मल्लराज शक्तिपाल के महल में महावीर स्वामी की मृत्यु हुई थी। ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। संत कबीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो हमारा राइट आंसर रहेगा friends option number B Varanasi. Sant Kabir का जन्म वाराणसी में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। स्वामी विवेकानंद को विवेकानंद की उपाधि किसने प्रदान की थी? तो हमारा राइट आंसर रहेगा friends option number A Maharaja Khetri. Maharaja Khetri ने स्वामी विवेकानंद को विवेकानंद की उपाधि प्रदान की थी। तो हमारा राइट आंसर रहेगा friends option number A Maharaja Khetri. आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। राग मियाँ की मल्हार का रचयिता किसे माना जाता है? तो हमारा राइट आंसर रहेगा friends option number A Tansen. राग मियाँ की मल्हार का रचयिता तानसेन को माना जाता है। ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। महावीर की माता कौन थी? तो हमारा राइट आंसर रहेगा friends option number B Trishala. Trishala Mahavir की माता थी। तो राइट आंसर हो जाएगा friends option number B Trishala. Trishala Mahavir की माता थी। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे? तो राइट आंसर रहेगा friends option number A आत्माराम पांडुरंग। प्रार्थना समाज के संस्थापक आत्माराम पांडुरंग थे। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, आत्माराम पांडुरंग। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। गुरु नानक का उत्तराधिकारी कौन था? तो हमारा राइट आंसर रहेगा friends option number A Guru Angad. Guru Nanak का उत्तराधिकारी गुरु अंगद था। ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, गुरु अंगद। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सिख गुरु अर्जुन देव किसके शासनकाल में थे? तो राइट आंसर रहेगा friends option number D Jahangir. Sikh Guru Arjun Dev Jahangir के शासनकाल में थे। ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। भारतीय पुनर्जरण पुनर्जागरण आंदोलन के पिता कौन थे? तो हमारा राइट आंसर रहेगा friends option number C Raja Ram Mohan Roy. भारतीय पुनर्जागरण आंदोलन के पिता राजा राम मोहन राय थे। ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। पटना में किस गुरु का जन्म हुआ था? तो राइट आंसर रहेगा friends option number D Guru Nanak Dev. Patna में गुरु नानक देव का जन्म हुआ था। ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ज्ञान प्राप्ति से पूर्व महावीर का ज्ञान प्राप्ति से पूर्व महावीर का नाम क्या था? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा friends option number A Vardhaman. ज्ञान प्राप्ति से पूर्व महावीर का नाम वर्धमान था। ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, गौतम बुद्ध का वास्तविक नाम क्या था? तो राइट आंसर हो जाएगा friends option number A Siddhartha. Gautam Buddha का वास्तविक नाम सिद्धार्थ था। ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कन्फ्यूशियस का वास्तविक चीनी नाम क्या था? तो हमारा राइट आंसर रहेगा friends option number C kung fu. Confucius का वास्तविक चीनी नाम कुंगफू था। Kung fu option number C हमारा राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अमीर खुसरो का वास्तविक नाम क्या था? तो हमारा राइट आंसर रहेगा friends option number A Muhammad Hasan. Amir Khusro का वास्तविक नाम मोहम्मद हसन था। ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अमीर खुसरो किस शासक के दरबारी थे? तो राइट आंसर हो जाएगा friends option number B Alauddin Khilji. Amir Khusro Alauddin Khilji के शासक के दरबारी थे। ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? तो हमारा राइट आंसर रहेगा friends option number A Kundigram. Mahavir Swami का जन्म कुंडीग्राम में हुआ था। ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर रहेगा फ्रेंड्स, कुंडीग्राम। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स हमारे आज की वीडियो के लास्ट क्वेश्चन की ओर। आदि शंकराचार्य का जन्म कहाँ हुआ था? तो आदि शंकराचार्य का जन्म ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर रहेगा, कलादी में हुआ था। आदि शंकराचार्य का जन्म कलादी में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट।
फ्रेंड्स, यदि आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करें एंड कमेंट करके ज़रूर बताएं कि वीडियो कैसी है। एंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि नेक्स्ट वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। Thank you friends.